Hello everyone, welcome to all of you. आज हम करेंगे Chapter 4 I Am. प्यारे बच्चों, इस चैप्टर में हम सीखेंगे कि हमें अपना इंट्रोडक्शन कैसे देना होता है। बच्चों, आपने देखा होगा अक्सर जब गेस्ट घर में आते हैं तो वो आपसे दो चार सवाल करते हैं, जैसे कि आपका नाम क्या है, आप कौन से स्कूल में पढ़ते हैं, आप कौन सी कक्षा में पढ़ते हैं। तो जब आप इन सभी क्वेश्चंस का आंसर दे रहे होते हैं तो आप अपना इंट्रोडक्शन दे रहे होते हैं। इंट्रोडक्शन देने को हम परिचय देना भी कहते हैं। तो आइए बच्चों, आज इस चैप्टर में भी हम सीखेंगे कि अपना इंट्रोडक्शन कैसे देना चाहिए, अपना परिचय कैसे देना चाहिए। Chapter 4 I Am. प्यारे बच्चों, इस पिक्चर को ध्यान से देखिए। इसमें एक गोल सर्कल में बच्चे बैठे हुए हैं और एक के पास बॉल है। यहाँ पर बच्चे एक गेम खेल रहे हैं। एक बच्चा दूसरे के पास बॉल फेंकेगा और दूसरा बच्चा तीसरे के पास, और जिस बच्चे के पास ये बॉल आती जाएगी वो अपना नाम बताता जाएगा। इस बच्चे के पास बॉल है तो ये कहेगा I Am Rohit, और जब ये बॉल फेंक देगा दूसरी गर्ल के पास तो गर्ल भी अपना इंट्रोडक्शन देगी, अपना नाम बताएगी, I Am Ritu. और जब ये गर्ल सामने वाली गर्ल के पास बॉल पास कर देगी तो ये गर्ल भी अपना नाम बताएगी, अपना इंट्रोडक्शन देगी, I Am Radha. तो इस प्रकार से ये गेम चलता जाएगा। बच्चों, आप भी एक सर्कल बनाकर और बॉल के साथ इसी प्रकार ये गेम खेलें और अपना नाम I Am के साथ बताते जाएं। Play the role of Sandeep and Sanya and speak the lines given below. Encourage children to introduce themselves in the same way. देखिए बच्चों, हमें यहाँ पर दो पिक्चर्स दी गई हैं। एक तरफ एक बॉय है और दूसरी तरफ एक गर्ल है। आइए बच्चों देखते हैं संदीप और सान्या अपना इंट्रोडक्शन किस प्रकार देते हैं। Hello, I am Sandeep. Hello, मैं संदीप हूँ। I am 5 years old. मैं 5 साल का हूँ। I live in Karnal. मैं करनाल में रहता हूँ। I love toys. मुझे खिलौने पसंद हैं। Hello, I am Sanya. Hello, मैं सान्या हूँ। I am 6 years old. मैं 6 साल की हूँ। I live in Jind. मैं जींद में रहती हूँ। I love ice cream. मुझे आइसक्रीम पसंद है।
आइए बच्चों कुछ क्वेश्चंस के आंसर देखते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, what is the name of the girl? Girl का क्या नाम है? आंसर है Sanya. Question second, what is she holding in her hand? उसने अपने हाथ में क्या पकड़ा हुआ है? आंसर है ice cream. Question third, what is the name of the boy? Boy का क्या नाम है? आंसर है Sandeep. Question four, what is he holding in his hand? उसने अपने हाथ में क्या पकड़ा हुआ है? आंसर है aeroplane. Ask children to trace over the dotted letters, give them more practice. प्यारे बच्चों, हमें यहाँ पर लेटर ए की फॉर्मेशन दी हुई है और हमें इन सब पर पेंसिल से इस प्रकार से ट्रेस ओवर करना है। आप भी इसी प्रकार अपनी बुक में ट्रेस ओवर करें। This is ए। बच्चों, यह है लेटर जेड। हमें इस पर भी पेंसिल से इसी प्रकार ट्रेस ओवर करना है। This is letter Z. Ask children to look at the pictures and name them aloud. Next, ask them to name the letter and sound with which each name begins. प्यारे बच्चों, हमें यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दी गई हैं और हमें इनका नाम बताना है। What is this? This is an apple. What is this? This is an aeroplane. What is this? This is a zebra. What is this? This is a zip. A for apple, A for aeroplane, Z for zebra, Z for zip. Ask children to complete the picture by joining the dots and then color it. प्यारे बच्चों, हमें यहाँ पर एप्पल की एक पिक्चर दी गई है और हमें इस प्रकार से इसके ऊपर ट्रेस ओवर करना है। जब आप इन सभी डॉट्स को ज्वाइन कर लेंगे तो एक सुंदर सी एप्पल की पिक्चर बनेगी और इसमें आपको सुंदर सुंदर कलर करना है। Thanks for watching.